नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ गुलिस्ता। रामलला के अस्थायी मंदिर का आखिरी दीपोत्सव बेहद खास होने जा रहा है। बता दें कि 22 जनवरी 2024 को रामलला अपने भव्य मंदिर के गर्भगृह में विराजमान हो जाएंगे। राम की पैड़ी पर जहां 24 लाख से ज्यादा दिए जलाए जाएंगे, तो वहीं गर्भगृह में शुद्ध गाय के गोबर से बने विशेष दीपक रामलला के सामने जलाएंगे। दीपोत्सव के दौरान सीएम योगी रामलला के दर्शन के लिए पहुंचेंगे और इन दीपकों का निर्माण Ayodhya की ही कान्हा गौशाला में किया जा रहा है, जहां से लगभग दस हजार दीपक रामलला के दरबार में जलाए जाएंगे। इसके बाद गाय के गोबर से बने इन्हीं दीपों से रामलला का गर्भगृह रोशन किया जाएगा और फिलहाल कारीगर लगातार दिए तैयार करने में जुटे हुए हैं। रामलला के मुख्य पुजारी आचार्य दास की माने तो रामलला का अस्थायी गर्भगृह का ये आखिरी दीपोत्सव बेहद खास होगा। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के कैंप कार्यालय प्रभारी प्रकाश गुप्ता ने बताया कि इस बार का दीपोत्सव रामलला के दरबार में भव्य होगा। फूलों से रामलला का दरबार सजाया जाएगा। लगभग दस हजार गाय के गोबर के दीपक बने हुए जलाए जाएंगे और तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने दीपोत्सव को भव्य बनाने के लिए तैयारियां शुरू कर दी हैं। ग्यारह नवंबर को लगभग लाख दीपक रामलला के दरबार में जलाए जाएंगे। रामलला के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास ने बताया कि दीपोत्सव के दिन मंदिर को फूलों से सजाया जाएगा, रामलला को नया वस्त्र धारण कराया जाएगा, विविध प्रकार की मिष्ठानों का भोग लगाया जाएगा और उसके बाद गाय की गोबर से निर्मित दीपक जलाए जाएंगे। और इस बार का दीपोत्सव रामलला का आखिरी दीपोत्सव है। वहीं दीपक बनाने वाले कारीगर ने बताया कि Ayodhya के Ram Mandir में दीपोत्सव के दिन गाय के गोबर का दीपक जलाएंगे। हम लोग गाय के गोबर से दीपक बना रहे हैं। तो फिलहाल के लिए इतना ही और भी अपडेट्स के लिए जुड़े रहे इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।